अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।
नमस्कार, मैं हूं AAKARSHAN UPPAL और इस समय आप ये सीधी तस्वीरें देख रहे हैं IBN24 पर। दोस्तों, जो भी लोग इस वीडियो को, इस खबर को देख रहे हैं, आप सभी से हाथ जोड़कर अपील है कि इस वीडियो को जरूर शेयर करें। मासूम सा दिखने वाला ये छोटा सा बच्चा जिसे अपना नाम तक नहीं पता, इस बच्चे को कुछ देर पहले IBN24 के ऑफिस में कोई छोड़कर गया है और उन्होंने बताया कि ये बच्चा Karnal के सेक्टर-12 स्थित जाट भवन के पास से मिला है। आप सभी लोगों से अपील, जो भी लोग इस वीडियो को, इस खबर को देख रहे हैं, इसे साथ के साथ जरूर शेयर करें। मासूम सा दिखने वाला ये बच्चा आप देख सकते हैं कि रो रो कर अपने माता पिता से बिछड़कर काफी ज्यादा बेहाल है और काफी देर से रोता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि इस बच्चे को खाने पीने का सामान भी दिया गया, लेकिन ये बच्चा बिल्कुल भी चुप नहीं हो रहा। आप सभी से अपील, जो भी लोग इस वीडियो को, इस खबर को देख रहे हैं, इसे साथ के साथ जरूर शेयर करें। मासूम सा दिखने वाला ये बच्चा, इस बच्चे को कुछ देर पहले IBN24 के ऑफिस में कोई छोड़कर गया है और काफी देर से आप ये देख सकते हैं, बच्चे के आंसू भी देख सकते हैं, काफी देर से ये बच्चा रो रहा है और Karnal के सेक्टर-12 के आसपास जो जाट भवन है वहां से इस बच्चे को किसी ने उठाया है और वो IBN24 के ऑफिस में छोड़कर गए हैं। उन्होंने कहा कि ये बच्चा वहां पर बहुत ज्यादा रो रहा था, जिसके बाद वो इस बच्चे को IBN24 के ऑफिस में लेकर आए हैं। आप, आप सभी से अपील, जो भी लोग इस वीडियो को, इस खबर को देख रहे हैं, इसे शेयर करें ताकि, ताकि इस बच्चे को इसके माँ-बाप से मिलवाया जा सके। आप सभी से अपील दोस्तों, जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, इस वीडियो को जरूर शेयर करें। बेटा क्या नाम है आपका, कुछ पता है आपको? हैं? और ये देख सकते हैं कि बच्चा किस तरह से आहें भरता हुआ यहां पर नजर आ रहा है, क्योंकि उसे कुछ भी अपनी जिंदगी के बारे में, अपने माँ-बाप के बारे में कुछ भी नहीं पता। महज 1 से 1.5 साल इसकी उम्र हो सकती है। और जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, खासकर सेक्टर-12 के आसपास के, वो इस वीडियो को जरूर शेयर करें। आपके आसपास अगर कोई जानकारी इस बच्चे के बारे में मिलती है तो आप IBN24 से संपर्क कर सकते हैं ताकि इस बच्चे को इसके माँ-बाप से, माता-पिता से मिलवाया जा सके। जाहिर तौर पर इसके माँ-बाप भी हो सकता है कि इसे ढूंढ रहे हो। आप सभी से अपील, जो भी लोग इस वीडियो को जहां तक देख रहे हैं, इस वीडियो को जरूर शेयर करें। लड़का है, लड़का है, बात हुई है आपकी? कौन छोड़ के कौन गया है?
हाँ, बंदा छोड़ गया अजय।
अजय इसका नाम। और अजय नाम का जो व्यक्ति है वो इसे IBN24 के दफ्तर में छोड़कर गया है ताकि इसके परिवार वालों को सूचना दी जा सके, उन्हें ढूंढा जा सके, पता लग सके कि आखिर ये मासूम सा दिखने वाला बच्चा आखिर कौन है। आप देख सकते हैं कि बच्चा काफी देर से रो रहा था और काफी गरीब परिवार से लग रहा है। ऐसा हो सकता है कि सेक्टर 12 के आसपास किसी इलाके का ये बच्चा हो। जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, इस वीडियो को जरूर शेयर करें। मैं जैसे ही ऑफिस में पहुंचा तो ये बच्चा अ, हमारे ही ऑफिस में बैठा हुआ था। जानकारी लेने पर पता लगा कि ये बच्चा काफी देर से रो रहा है क्योंकि इसके माँ बाप के बारे में कोई भी जानकारी नहीं है। नाम पता है बेटे आपको क्या है? नाम पता है आपको? नहीं पता? मम्मी का नाम पता है? क्या नाम है? बिस्कुट वगैरह दो इसको और दे दो, पानी भी मंगवाओ, पानी मंगवाओ, पानी। आप देख सकते हैं कि मासूम सा दिखने वाला ये बच्चा किस कदर आहें भर भर कर रो रहा है और IBN 24 के ऑफिस में इसे कोई छोड़कर गया है ताकि इसके माँ बाप के बारे में जानकारी मिल सके। आप देख सकते हैं कि पैरों पर इसके मिट्टी भी लगी हुई है और ये चप्पल इसने डाली हुई थी जब ये हमारे ऑफिस में पहुंचा और कोई इसे हमारे ऑफिस में छोड़कर गया है कि शायद उन्हें लग रहा होगा कि जब इस वीडियो को, इस खबर को चलाया जाएगा तो हो सकता है इसके माँ बाप यहाँ तक पहुंच सकें। फिलहाल इस बच्चे को खाने पीने की चीजें दी गई थी, लेकिन बहुत ज्यादा खाना ले बेटा, ले लो,
चार बिस्कुट खा ले रहे हैं फेंक दे
दे, दे, ले लो बेटा।
ले
तो आप देख सकते हैं कि बिस्कुट भी खाने के लिए तैयार नहीं है।
फेंक रहे
बच्चा काफी ज्यादा रो रहा है। नाम पता है बेटे आपको? नाम पता है आपको अपना? है? मम्मी का नाम पता है?
नहीं बोले।
पानी दो इसको
पानी पीना नहीं बोले।
बेटे, पानी पी ले। आप सभी से यह हाथ जोड़कर अपील है दोस्तों, हर व्हाट्सएप ग्रुप में, हर Facebook ग्रुप में इस बच्चे के वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये जानकारी पहुंच पाए, इस बच्चे के तक इसके जो माता पिता हैं वो यहां तक पहुंच पाए, क्योंकि जाहिर तौर पर वो भी इस मासूम बच्चे को ढूंढ रहे होंगे। एक से डेढ़ साल का दिखने वाला ये लड़का है और सेक्टर 12 के जाट भवन के आसपास ये बच्चा मिला था। और देख, एक बार देखो ध्यान से, हाँ, पानी पी ले बेटा। तो आप सभी से यह हाथ जोड़कर अपील है, जो भी लोग इस वीडियो को, इस खबर को देख रहे हैं, इसे साथ के साथ जरूर शेयर करें ताकि बच्चे को इसके माँ बाप से मिलवाया जा सके। महज एक से डेढ़ साल का दिखने वाला ये बच्चा, आप देख सकते हैं कि आंखों में आंसू है और काफी देर से ये रो रहा था। जैसे ही मैं ऑफिस पहुंचता हूं तो ये बच्चा सामने बैठा हुआ था। जानकारी लेने पर पता लगा कि अजय नाम का कोई लड़का इसे IBN 24 के ऑफिस में छोड़कर गया है ताकि इसके माँ बाप तक इस जानकारी को पहुंचाया जा सके। हालांकि बच्चा काफ़ी गरीब परिवार का लग रहा है, गरीब घर का लग रहा है और ऐसे में अब उसके माँ बाप भी इस खबर को देख पाएंगे या नहीं, ये अपने आप में बड़ा सवाल ज़रूर है। लेकिन ऐसा हो सकता है कि आसपास के दिखने वाले जो लोग हैं वो इस म- बच्चे का अ, जो माता पिता है इस बच्चे के, उन तक कोई जानकारी पहुंचा दे। सेक्टर 12 के जाट भवन के आसपास ये बच्चा काफी ज्यादा रोती हुई हालत में मिला था। बेटे, आपको नाम पता है अपना? नहीं पता? मम्मी का नाम पता है? पापा का नाम पता है? तो आप देख सकते हैं कि बच्चा काफी ज्यादा रो रहा है, मायूस है, क्योंकि अपने माँ बाप से बिछड़ चुका है। और आप समझ सकते हैं कि एक माँ जिसने इस बच्चे को जन्म दिया है वो भी काफी ज्यादा इस बच्चे को ढूंढ रही होगी, माता पिता ढूंढ रहे होंगे, भाई बहन ढूंढ रहे होंगे, लेकिन इस बच्चे के बारे में अभी तक कोई भी जानकारी नहीं मिल पाई है। आप सभी से ये हाथ जोड़कर अपील है, जो भी लोग इस वीडियो को, खासकर Karnal के जो लोग हैं, जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं Karnal और आसपास के इलाके के, वो इस वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि इस बच्चे के माता पिता तक ये खबर, ये सूचना पहुंच सके। अगर आपके पास कोई भी जानकारी इसके बारे में मिलती है तो आप IBN24 से संपर्क कर सकते हैं। नंबर आप सभी जानते हैं, nine three double five eight double zero double zero two, nine three double five eight double zero double zero two, ये दो नंबर हैं और उन्हीं नंबर पर आप संपर्क कर कर अ, यानी कि बता सकते हैं अगर आपको कोई भी जानकारी इस बच्चे के बारे में मिलती है। बच्चा काफ़ी ज़्यादा मासूम है, आप देख सकते हैं, छोटा सा बच्चा और काफ़ी देर से रो रहा है। हालांकि मैं इस खबर को चला रहा हूं, उसके बाद ये ज़रूर चुप हुआ है, लेकिन उससे पहले ये इतना ज़्यादा रो रहा था कि इसके यानी चुप करवाना इसे मुश्किल हुआ हुआ था, क्योंकि अभी ये समझ नहीं पा रहा कि आखिर क्या कुछ ये हो रहा है, कैमरा क्यों इसकी तरफ है, ये माइक क्यों अ, यानी कि इसकी तरफ बढ़ाया जा रहा है। इस बच्चे को इस बारे में कोई भी जानकारी नहीं है, लेकिन अगर आप चाहें तो ये बच्चा अपने माता पिता से मिल सकता है। अभी तक इसके माता पिता के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल पाई है। ये बच्चा सुबह Karnal के सेक्टर 12 स्थित जाट भवन के आसपास बताया जा रहा है कि रोता हुआ मिला था। जिस व्यक्ति को ये मिला उन्होंने ढूंढने की कोशिश की, लेकिन जब कुछ नहीं पता लग पाया तो वो IBN24 के ऑफिस में इस मासूम से बच्चे को छोड़ के, बेहद छोटा सा बच्चा जिसकी उम्र लगभग एक डेढ़ साल है, आप देख सकते हैं कि पैरों में मिट्टी भी लगी हुई है। हो सकता है कि अपने माता पिता से ये बिछड़ गया हो और माता पिता भी इसे ढूंढ रहे हो। आप सभी से अपील, सभी Facebook ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में, व्हाट्सएप नंबरों पर इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें ताकि ये छोटा सा दिखने वाला मासूम बच्चा अपने घर तक, अपने परिवार तक पहुंच पाए, इस बच्चे को इसके घर तक पहुंचाया जा सके, माता पिता से मिलवाया जा सके। मासूम सा छोटा सा ये बच्चा आप देख सकते हैं कि काफ़ी देर से रोता हुआ नजर आ रहा है और सेक्टर 12 के आसपास ये बच्चा मिला था। बेटे, क्या नाम है आपका? नाम पता है? नाम पता है आपको?
आप सभी से दोस्तों ये अपील है, जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं इसे ज़रूर शेयर करें ताकि ये बच्चा अपने माँ बाप तक पहुंच सके, इसके माता पिता को ढूंढा जा सके, क्योंकि मासूम सा दिखने वाला ये छोटा सा बच्चा आप देख सकते हैं कि किस कदर और रो रो कर बेहाल हुआ हुआ है। आप जाहिर तौर पर समझ सकते हैं कि एक छोटा सा बच्चा जो अपनी माँ के बगैर, अपने पिता के बगैर, भाई बहनों के बगैर नहीं रहता होगा। फिलहाल हमारे ऑफिस में है, आप देख सकते हैं कि ऑफिस में आने के बाद से ये थोड़ा सा चुप ज़रूर हुआ है, लेकिन इस बच्चे को अभी तक इसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं है, माता पिता के बारे में कुछ नहीं पता। बेहद गरीब परिवार हो सकता है किसी झुग्गी झोंपड़ी वालों का ये बच्चा हो, क्योंकि बच्चे के जो पहनावा है, जो कपड़े हैं, जो हालात हैं, वो यही बता रहे हैं कि सेक्टर बारह में जो झुग्गियाँ बनी हुई हैं, हो सकता है कि वहाँ का ये बच्चा हो। अगर थोड़ी देर तक इसके बारे में कोई जानकारी मिलती है तो इंतज़ार करेंगे, अदरवाइज़ फिर सेक्टर बारह में चलकर ढूंढने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये बच्चा कहाँ का रहने वाला है और अपने माँ बाप से ये बच्चा कैसे बिछड़ गया। कुछ खाना है बेटा? कुछ खाएगा? कुछ खाएगा? इसको ना कोई खिलौना खिलौना लेके आओ, टॉयज वगैरह ले आओ इसके लिए एक दो ना, जाओ फटाफट जाओ, एक दो टॉयज ले आओ इसके लिए, चुप हो जाएगा। हैं? नहीं ये नहीं, इस, इस इसका क्या करेगा कोई छोटा मोटा कोई इसके लिए टॉयज ले आओ बच्चे के लिए। तो आप सभी से दोस्तों ये अपील, जो भी लोग इस वीडियो को, इस खबर को देख रहे हैं, इसे साथ के साथ जरूर शेयर करें। खाने के लिए बच्चे को बिस्किट दिए थे, एक आधा बिस्कुट खाने के बाद इसने खाया नहीं कुछ भी, क्योंकि शायद अपने माता पिता के बगैर ये भी नहीं रह पा रहा। और आप देख सकते हैं कि छोटा सा मासूम सा दिखने वाला ये बच्चा काफ़ी देर से रो रहा था, लेकिन अभी तक इसके माता माँ बाप के बारे में कोई भी जानकारी नहीं मिल पाई है। आप देख सकते हैं कि बच्चा काफ़ी ज़्यादा मायूस है। फिलहाल IBN24 के ऑफिस में ये है और कोशिश कर रहे हैं कि इसके माँ बाप को ढूंढवाया जा सके। आप सभी से अपील, जो भी लोग इस वीडियो को, इस खबर को देख रहे हैं, इसे साथ के साथ जरूर शेयर करें। ये सीधी तस्वीरें इस समय आप IBN24 के ऑफिस से देख रहे हैं, जहां पर ये मासूम सा एक डेढ़ साल शायद इसकी उम्र हो सकती है, ये बच्चा यहां पर मिला है। और अगर आप इस वीडियो को देखते हैं, इसे शेयर करते हैं, तो जाहिर तौर पर इस मासूम से बच्चे के माता पिता को ढूंढा जा सकता है। इस मासूम से बच्चे के माता पिता को ज़रूर ढूंढा जा सकता है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो लोग हैं जब इस वीडियो को शेयर करेंगे, देखेंगे, तो जाहिर तौर पर इसके माता पिता को ढूंढा जा सकेगा। आप सभी से अपील, इस वीडियो को देखें भी, इसे शेयर भी करेंगे। सीधी तस्वीर इस समय आप Karnal से देख रहे हैं। Karnal के सेक्टर बारह स्थित जाट भवन से ये मासूम सा बच्चा मिला था और इस बच्चे के माता पिता को ढूंढने में इस बच्चे की हमारी मदद करें। आधे घंटे तक कोशिश करेंगे इस बच्चे को इसके माँ बाप से मिलवाया जाए। अगर नहीं मिल पाते तो सेक्टर 12 की झुग्गियों में जाकर कोशिश करेंगे कि ये बच्चा अपने माँ बाप से मिल जाए। आप सभी से अपील, इस वीडियो को देखें भी, इसे शेयर भी करें। आप देख रहे हैं IBN24, मैं हूं Aakarshan Uppal Karnal से आप सभी के साथ लाइव। धन्यवाद दोस्तों। आपका एक शेयर इस बच्चे को इसके माता पिता से मिलवा सकता है। आपका एक शेयर एक माँ को जो शायद इस समय बहुत ज़्यादा रो रही होगी वो अपने बच्चे से मिल सकती है। एक बच्चा वो जो बहुत ज़्यादा यहाँ पर रो रहा है वो अपनी माँ से मिल सकता है। जैसे ही मैं सुबह अपने ऑफिस में आता हूँ तब जाकर आ, मुझे बताया गया कि ये बच्चा कुछ देर पहले कोई अजय नाम के व्यक्ति से यहाँ पर छोड़कर गए थे, जिन्हें ये Karnal के सेक्टर 12 में मिला था। Karnal के सेक्टर 12 का जो जाट भवन है उसके आसपास काफ़ी ज़्यादा रोता हुआ ये बच्चा मिला था। हालांकि कोशिश ज़रूर कर रहे हैं कि आपके माध्यम से इस बच्चे को मिलवाया जा सके इसके माँ बाप से, लेकिन अगर ये बच्चे के माँ बाप नहीं मिलते हैं तो Karnal के सेक्टर 12 जाकर कोशिश की जाएगी कि झुग्गियों में जो वहाँ पर झुग्गियाँ बनी हुई हैं वहाँ पर ढूंढा जा सके कि इसके माँ बाप आखिर कौन है। आप सभी से अपील, इस वीडियो को देखें भी, इसे शेयर भी करें और इस मासूम से दिखने वाले बच्चे को इसके माता पिता से मिलवाने में हमारी मदद जरूर करें। आप देख रहे हैं IBN24, मैं हूं Aakarshan Uppal Karnal से आप सभी के साथ लाइव। जय हिंद, जय भारत। इस वीडियो को अगर देख रहे हैं दोस्तों जरूर शेयर करें। आपका एक शेयर एक मासूम बच्चे को, छोटे से बच्चे को अपने माता पिता से मिलवा सकता है। धन्यवाद।